हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है सोएब बलोच और आप देख रहे हैं Soyab colours ideas. तो आज हम लोग बात करेंगे और मैं आप लोगों को दिखाऊंगा एशियन पेंट Stencil design, यानी कि आपको एशियन पेंट में भी मिल जाएगी और लोकल कंपनी में भी Stencil design आपको मिल जाएंगी। ये फर्मे वाली डिज़ाइन आती है, तो इसके बारे में मैं आपको सब कुछ बताऊंगा, कितने में आपको पड़ेगी ये डिज़ाइन और कितना रुपया इसका खर्चा लगता है और मजदूरी। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत कीजिए, वीडियो फुल वॉच कीजिए, आपको सारी जानकारी बता दूंगा मैं। तो आप लोग देख सकते हो कि आपको कौन सी डिज़ाइन करनी है। आपको कई सारी अलग-अलग डिज़ाइन भी है और अलग-अलग कलर में भी मैंने बनाई है डिज़ाइन। तो आपको इसी से उस पर आइडिया भी आ जाएगा कि मेरे को हाँ भाई गुलाबी कलर में करनी है, पिंक कलर में करनी है, डार्क केसरी में करनी है, वाइट में करनी है, यानी कि ब्लू में करनी है। आपको आइडिया भी आ सकता है कि मैं किस में करूँ। तो दोस्तों आप किस में भी करो, मेरी दो बात ज़रूर मानना। आप अगर दीवार पे कर रहे हो तो सबसे पहले जो बैकग्राउंड कलर होता है उसको हमेशा डार्क ही रखना है, क्योंकि ये डार्क कलर में हमेशा ज़्यादा सूटेबल रहती है। और दूसरे नंबर पे अगर आप डार्क कलर पे डिज़ाइन बना रहे हो तो उस पर हमेशा वाइट कलर की एक डिज़ाइन ज़रूर बनाइए। अलग-अलग डिज़ाइन है तो दो तीन कलर यूज़ कर सकते हो, या फिर एक ही डिज़ाइन है आपकी तो हमेशा उसको वाइट कलर में बनाइए, वो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगती है भाई, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगती है डिज़ाइन। इसीलिए मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ कि आप अगर चाहो तो वाइट कलर में ज़रूर बनाइए। और बात करें कि ये आपको कितने में पड़ेगा, तो ये Stencil design है जो आपको कम से कम दो सौ रुपया से लेके पाँच सौ रुपया तक की आराम से मार्केट में उपलब्ध है। कंपनी की भी उपलब्ध है और लोकल भी उपलब्ध है। आप चाहो तो अमेजोन से भी मंगा सकते हो, ऑनलाइन भी देखकर। और दोस्तों आप लोग अपने घर पर कौन सी डिज़ाइन बना रहे हो ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताओ, और कौन से कलर पे की ये भी बताना। और इससे रिलेटिव आपको कुछ भी पूछना है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हो, आपको रिप्लाई हंड्रेड परसेंट मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। प्लीज़ वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। तो चलो मिलते हैं दूसरी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।